नमस्कार, आज मैं बात कर रहा हूं आपके अपनी बौद्धिक क्षमता की। अरे बाप रे, क्या बात कर दिया तो, है ना। <laughs> आज आज मैं चर्चा कर रहा हूं आपके अपने विवेक की। आज मैं बात कर रहा हूं आप आपकी बुद्धिमत्ता पर। आज मैं बात कर रहा हूं आपको विवेकवान बनाने पर। आज मैं बात कर रहा हूं आपके ब्रह्मांड को मजबूत करने पर। आज मैं चर्चा कर रहा हूं आपको और कैसे आप बेहतरीन हो जाएं और कैसे ज़्यादा संपन्न हो जाएं, आप साधन संपन्न कैसे हो, आप और धनाढ्य कैसे हो जाएं, आपके हर काम में चार चांद लग जाएं, आप हर एक जगह बहुत बेहतर तरीके से जाने जाएं, आपका प्रेजेंटेशन बेहतर हो जाए, आप हर एक चीज में कुशाग्रता को लेकर के आए, ये सारी की सारी चीजें कैसे हो सकती है उस पर बात कर रहा हूं। मैं चर्चा कर रहा हूं आज आपके अपने बौद्धिक क्षमता पर। मैं चर्चा कर रहा हूं आप आज आपके विवेक पर। मैं बात कर रहा हूं आज आपके अपने मस्तिष्क पर। मैं बात कर रहा हूं आपके अपने चिंतन पर। मैं बात कर रहा हूं आपकी अपनी उस व्यवस्था पर जो वास्तविकता में बहुत महत्वपूर्ण है। आप एक बात का खास ध्यान रखिएगा कि यही एक ऐसी चीज है, यही एक ऐसी व्यवस्था है जो आपको बहुत बलवान और बहुत मजबूत करती है, है ना। मैं बात कर रहा हूं आपके अपने मस्तिष्क को कैसे मजबूत करते हैं उस व्यवस्था पर। ये बेसिकली बृहस्पति ग्रह से देखते हैं। Kundli में फिफ्थ हाउस होता है। हाथ में इंग्लिश फिंगर के ठीक नीचे जहां से उंगली समाप्त होती है, ये इस पोर्शन को देख के जाना जाता है। अगर इस पोर्शन में बहुत जाल बने हो, अगर इस पोर्शन में ध्यान से देखो भाई, अब मेरी हाथ को देखने की बात है, ओ शाबाश, हम बात कर रहे हैं इस वाले पोर्शन की, इंग्लिश फिंगर के ठीक नीचे, यहां पर अगर बहुत जाल हो, तिल बना हो, बहुत हौच पौच हो, खूब सारी रेखाएं हो, तो समझना कि तुम्हारे दिमाग में टेंशन रहती है। <clears throat> तुम बहुत सोचते हो, बहुत विचार करके बात करने वाले व्यक्ति हो और बहुत अधिक चिंता करने की वजह से आपके अपने कार्य प्रणाली में और कार्य संदर्भ में बहुत उतार चढ़ाव आता है। आप डिसीजन मेकर नहीं हो पाते। अगर आपको कान के ठीक ऊपर के साइड में हमेशा दर्द होता हो, जहां मैंने उंगलियां लगाई हैं, ठीक कान के ऊपर थोड़ा प्रेस करके देखो तो आपको पता लगेगा। अगर यहां पेन रहता हो तो तुम चिंता पाल के बैठे हो, तुम टेंशन पाल के बैठे हो, तुम्हारा विवेक विशुद्धता से काम कर ही नहीं रहा है। और अगर जहां से सर समाप्त हो रहा है, यानी गर्दन जहां से समाप्त होती है और सर शुरू होता है, उस जगह पे आप बिल्कुल पुश करके देखो तेजी से, और वहां भी अगर आपको पेन मिलता है तो भैया तुम अपने बुद्धि का सही सदुपयोग कर ही नहीं पा रहे अभी। और एक महत्वपूर्ण बात, अगर तुम्हारी जीभ सूखती हो, रात्रि में तुम्हें खर्राटे आते हो, तुम्हारी नासिका में इचिंग होती हो, खुजली होती हो, आपके कान में बहुत ज़्यादा रफनेस हो, बहुत खुजली होती हो, बहुत परेशान करता हो, और अगर आपके अपने गले में हमेशा अकड़न होती हो, किसी न किसी रूप में आप बैक पेन से पीड़ित हो, तो भी आप समझ जाइएगा कि ये इशारा है, क्यों? क्योंकि विज्ञान कहता है, Shastra कहता है, Jyotish कहता है कि आप अपने विवेक का सिर्फ चार परसेंट इस्तेमाल करते हो। आश्चर्य, हाँ हाँ सच है, ये ये रिसर्च है। छियानवे परसेंट आपका सबकॉन्शियस माइंड है जिसका इस्तेमाल आप करते ही नहीं हो। छियानवे परसेंट सबकॉन्शियस माइंड बहुत कम लोगों का जागृत होता है अपने आप, और कुछ लोग साधना इत्यादि करके जागृत कर लेते हैं। उस चार परसेंट को इस्तेमाल करके ही Doctor अब्दुल कलाम जैसे लोग बन जाते हैं। वो चार परसेंट भी बड़ी बात है, उस छोटी बात मत समझना। वो चार परसेंट भी तुम्हारा वक्त एक्टिव है कि नहीं, उसके लिए ये सब लक्षण बता रहा था मैं। अगर बुद्धिमान हो तो तुम बलवान हो, अगर बुद्धिमान हो तो तुम शेर हो, अगर बुद्धिमान हो तो तुम किंग हो, अगर बुद्धिमान हो तो तुम शिखरस्थ हो। अगर तुम बुद्धिमान हो तो तुम्हारी ही चलेगी। अगर तुम्हारे पास बुद्धि है, अगर तुम्हारे पास विवेक है तो फिर कुछ मत सोचना। अगर तुम्हारा विवेक काम करता है तो बस तुम्हारा ही साम्राज्य होगा। अगर तुम्हारा विवेक बहुत अधिक स्तर पर कार्य करता है, क्यों? दुनिया में सबसे महंगी वस्तु एक ही है, क्या? हम्म हम्म ऊपर वाला माला। भगवान बड़ा बुद्धिमानी से काम किया। ईश्वर ने शरीर को बनाते समय विवेक को सबसे ऊपर रखा, टॉप पे। क्यों? वो जानता था यही तो अधिष्ठाता अधिपति है, यही तो है जो सब चीजें कंट्रोल करेगा। मिस्टर स्टेफन करके एक ऐसे साइंटिस्ट हुए, थोड़े दिन पहले ही अभी गए हैं, उनका सिर्फ दिमाग ही जिंदा था, पूरा शरीर मर चुका था, फिर भी विश्व के सर्वश्रेष्ठ वैज्ञानिकों में से उनका नाम लिखा गया। दिमाग ही है जो सबसे बड़ा ताकतवर है, दिमाग ही है जो सबसे शक्तिशाली है, दिमाग ही है जो तुम्हें सब कुछ दे दिला सकता है, करा सकता है। अगर दुनिया में कहीं विश्व में भगवान है तो वो तुम्हारा दिमाग है। इसे कैसे एक्टिव कर सकते हैं? <laughs> ये सवाल है। शंख पुष्पी का सेवन करने से दिमाग कुशाग्र होता है। पुखराज धारण करने से दिमाग बहुत अच्छा चलने लगता है, दिमाग का सही सदुपयोग कर सकते हैं आप। अगर पहली उंगली में सिर्फ स्वर्ण धारण कर लिया जाए तो भी ऐसा होने लगता है। जो लोग ये नहीं कर सकते वो केसर का तिलक पांच जगह लगाएं, पहले मस्तक में, फिर जीभ में, फिर कंठ में, फिर हृदय में, फिर नाभि में, तो भी विवेक तेज गति से काम करने लगता है। ये सब भी नहीं करे कर पाए तो पहली उंगली के ठीक नीचे जहां पर बृहस्पति पर्वत होता है, इसको हल्दी से रोज रंगना शुरू कर दे तो भी दिमाग ठीक तरीके से काम करता है। और एक महत्वपूर्ण काम, रात्रि में सोते समय ओम गुरुवे नमः केवल कह देने मात्र से दिमाग एक्टिव हो जाता है। ये सब ऐसी की बता रहा हूं जिनको पुश करते ही खटाक करके चीजें ठीक हो जाएंगी। करके देखो, मजा आएगा। तो चलो, आसपास जो भी तुम्हारे लोग हैं जिनको तुम चाहते हो कि वो बुद्धिमान हो जाए, तुम्हारे बच्चे बहुत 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 शिक्षित हों, बड़े बुद्धिमान हों, बड़ा अच्छा कुछ काम करें, तुम्हारे भाई बहन, माता पिता, ये वो जो भी तुम्हारा कोई मिलने वाला, तुम्हारा फ्रेंड, तुम्हारा मित्र, तुम्हारा बॉयफ्रेंड, हस्बैंड, तुम्हारी गर्लफ्रेंड, तुम्हारी वाइफ, जिसको भी तुम बुद्धिमान बनाना चाहते हो उसको भेजो ना ये बहुत धन्यवाद इस बात के लिए, सहमति जताई तो सही कम से कम तुमने। नमस्कार।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप अपने विचार या सवाल कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। आप आचार्य सतीश जी से मिलने के लिए हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है zero eight zero eight one four two six nine four zero.